इस चैनल पर आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि कैसे आप अपने गंदे पीले दांतों को सफेद कर सकते हैं यानि कि अगर आप बहुत जादा तंबाको, गुटका, पान, सिगरेट, बीडी या फिचाय पीने के शौकीन है और आपके दांतों का रंग डार्क हो गया है तो आप इस आसान से नुस्खे से अपने दांतों को फिर से सफेद कर सकते हैं यानि कि दांतों की सेहत को अच्छा बना सकते हैं सिर्फ आसान से इस घरेलू नुस्खे से तो मैं आज आपको बताऊंगी ये घरेलू नुस्खा जिसे आप आसानी से सिर्फ पांच मिनट में बना के इस्तमाल भी कर सकते हैं लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि आपके पास हमारे नए वीडियो की अपडेट सबसे पहले पहुँचेंगे आईए बनाते हैं ये नुस्खा इस नुस्खे के लिए आपको चाहिए एक पाकेट इनो का और थोड़ा सा नारिल का तेल तो दोस्तों इसके लिए आपको चाहिए खाली कटोरी जिसमें हम निकालेंगे कम से कम आधा पाकेट इनो का इस आधे पैकेट के हिसाब से आपको इसमें डालना है ये नारिल का तेल नारिल का तेल आपको चाहिए होगा आधा चम्मच अंदाजे से आप इसमें आधा चम्मच नारिल का तेल डाल सकते हैं इसके बाद इन दोनों चीजों को आपको अच्छे से मिला लेना है और आपको ब्रश की सहायता से इसे अपने दांतों पर लगा कर और फिर मसाज करनी है दोस्तों इस पेस्ट को आप अपने दांतों पर लगा कर कम से कम 4-5 मिनट तक मसाज कीजिए आप देखेंगे कि कुछी दिनों में आपके दांतों का रंग स्वाभाविक तोर पर सफेध हो जाएगा आपको इसके लिए कोई भी ब्लीचिंग या फिर डेंटिस्ट के इस पास जाकर उसकी सफाई नहीं करनी पड़ेगी और इस नुसके का इस्तमाल करके आप अपने दांतों को नाचरल तरीके से सफेध बना सकते हैं किसी भी तरह के दाग धब्बे चाहे वो चाई कॉफी के हो पान बीडी के हो या फिर तमबाकू के हो आप उसको इससे दूर कर सकते हैं तो इस नुसके का आजमाईए और अपने दांतों को फिर से सफेध बनाईए दोस्तों आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेर करना ना भूले सब्सक्राइब कर ले